हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? Welcome on our YouTube channel conceptual study point. My name is Ankush Tiptan और इस वीडियो में हम कवर करेंगे MPC-004 Lesson-3 Methods of Social Psychology. I hope आप सभी हेल्दी होंगे, हैप्पी होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के, कौन-कौन से मेथड्स यूज़ किए जाते हैं रिसर्च में Social Psychology में। फर्स्ट लेसन जो हमने किया वहाँ पर हमने स्टडी किया था Social Psychology डेफिनेशन, कॉन्सेप्ट हमने क्लियर किए, जो जो उनके जो फील्ड्स हैं, नेचर एंड कॉन्सेप्ट, इनको डिफाइन किया। सेकेंड चैप्टर में हमने सोशल कॉग्निशन के बारे में समझा और अब हम स्टडी कर रहे हैं Social Psychology के मेथड्स। कौन-कौन से मेथड्स हैं जो कि Social Psychology की स्टडी में यूज़ किए जाते हैं। सबसे पहला और कॉमन मेथड है ऑब्जर्वेशन मेथड। आपके लिए सबसे इजी मेथड रहेगा ये, ठीक है। ऑब्जर्वेशन मेथड जैसे कि नाम से ही क्लियर हो रहा है, जहां पर हम ऑब्जर्वेशन का यूज़ कर रहे हैं, हम ये नोट कर रहे हैं किसी का बिहेवियर कैसा है। अब दोबारा अगर मैं एक बार और आपको साइकोलॉजी की डेफिनेशन रिकॉल करने की कोशिश करता हूँ कि साइकोलॉजी, Social Psychology किसे कहते हैं और Social Psychology में मेथड्स का यूज़ क्या है। Social Psychology की डेफिनेशन अगर आप, आपको याद है तो हम जब ह्यूमन के behaviour, thought process, actions and, uh, feelings, emotions की स्टडी कर रहे हैं सोशल कॉन्टेक्स्ट में, उसको हम Social Psychology कहते हैं। या हम कह सकते हैं कि एक ह्यूमन के behaviour, thought process, actions, emotions, feelings किस प्रकार से इफ़ेक्ट होती है, इन्फ्लुएंस होती है सोसाइटी की वजह से, जो पीपल उसके सराउंडिंग में है उसके एनवायरनमेंट की वजह से, या फिर जो इमेजिनेशन उसने की है कि हाँ शायद वो मेरे बारे में क्या सोचेगा। इस तरह प्रेजेंस ऑफ अदर कैसे अफेक्ट करती है एक इंडिविजुअल के थॉट प्रोसेस को, उस सभी की स्टडी को कहते हैं हम Social Psychology. अब इसमें यूज़ हो रहा है मेथड ऑफ Social Psychology में पहला ऑब्जर्वेशन मेथड। इस ऑब्जर्वेशन मेथड में हम क्या कर रहे हैं, एक एनवायरनमेंट होगा हमारे पास और इस एनवायरनमेंट में जिस व्यक्ति का हम बिहेवियर ऑब्जर्व कर रहे हैं वो उस एनवायरनमेंट में किस तरह बिहेव करता है, हम सिंपली क्या करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे। यही है सिंपल ऑब्जर्वेशन मेथड, इससे बाहर कुछ नहीं। समझ गए आप, बिल्कुल ईजी। जैसे कि एग्जांपल ले लीजिए आप, आप मान लीजिए बस है, यहाँ पर बस बना लेते हैं। अब मुझे ऐसी ही बस बनानी आती है, ठीक है। अब मान लीजिए बस है और आपने बस क्यूज़ में खड़े हुए जो पर्सन हैं उनके बिहेवियर को नोट करना है कि जब ज़्यादा भीड़ होती है बस में तब आप वो लोग हैं जो कैसे बिहेव करते हैं, ज़्यादा क्राउड में वो एंगर महसूस करते हैं या फिर ठीक है रिलैक्स महसूस करते हैं। तो इस तरह के मान लीजिए हमने बिहेवियर को नोट करना है तो हमें क्या करना होगा, बस स्टैंड या बस स्टॉप पर जाके खड़ा होना होगा और फिर हम उनके बिहेवियर को ऐसे बैठकर ऑब्जर्व करेंगे क्या हो रहा है। बिल्कुल हम ये नहीं उसे पता लगने देंगे कि अगर, अ, क्या आपको ऑब्जर्व किया जा रहा है या आप एक एक्सपेरिमेंट का हिस्सा हैं।
ठीक है, अगर उनको पता लग जाए कि उनको ऑब्जर्व किया जा रहा है तो वहाँ पर एक एरर, एक थ्रेट होगा, जो कोई किसको, जो क्या होगा, हॉथोर्न इफेक्ट। इसको हम थ्रेट्स ऑफ एक्सपेरिमेंट्स में हम है जो स्टडी करेंगे, जो थ्रेट्स है, जो एरर होती हैं हमारी एक्सपेरिमेंट्स में, उनमें हम इसको स्टडी करेंगे। ठीक है, तो ये तो ऑब्जर्वेशन मेथड। अब ऑब्जर्वेशन के दो मेथड हैं हमारे पास, part, naturalistic observation and participant observation. Naturalistic observation जो अभी मैंने बताया, जहाँ पर ऑब्जर्वर को ये पता नहीं लगने दिया जाता, ये सॉरी ऑब्जर्वर को नहीं, पार्टिसिपेंट्स को ये पता नहीं लगता कि उसको ऑब्जर्व किया जा रहा है। नेचुरल कंडीशन में जो भी बिहेवियर हम नोट करें, सिर्फ हमें नोट करना होगा, ऑब्जर्व करना होगा, without any manipulation, without intervention. हम कुछ भी नहीं छेड़खानी करेंगे वहाँ पर, सिर्फ ऑब्जर्वेशन करेंगे, उसको हम कहेंगे नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन। एक एग्जांपल और है यहाँ पर, मान लीजिए आप कॉफ़ी शॉप में कॉफ़ी जो पीने वाले व्यक्तियों के क्या कर रहे हैं, बिहेवियर को स्टडी कर रहे हैं, वो कैसे बिहेव करते हैं एक शॉप में, एक उस एनवायरनमेंट में जहाँ पर लोग बैठे हैं टेबल्स पर, तो उनके ऑर्डर, कॉफ़ी को ऑर्डर करने का तरीका क्या है, कैसे वो शॉपकीपर से बात करते हैं, कैसे वो थैंक यू कहते हैं या नहीं कहते, ये सभी है जो बिहेवियर की, अ, जो प्रोसेस है, ये सभी नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन में होंगे। अगर आपको ऑब्जर्व करना है तो आप वहाँ पर जाकर बैठकर उनको ऑब्जर्व कर सकते हैं। अब बात करते हैं नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन के कुछ एडवांटेज का। दो एडवांटेज हैं यहाँ पर। यहाँ पर एडवांटेज क्या है कि हमें रियलिस्टिक व्यू मिलता है बिहेवियर में, कोई मैनिपुलेशन नहीं होती। अब आपको पता होगा जैसे कि, अ, बॉयज़ हैं, बॉयज़ क्या करेंगे, हो सकता है बस में खड़े होने के बाद या बैठने के बाद या छत पर बैठने के बाद क्या करते हैं, हुटिंग करते हैं, ठीक है, या फिर सीटियाँ बजाते हैं, विस्लिंग करते हैं। तो ये रियलिस्टिक बिहेवियर, मान लीजिए उनको ये पता लग जाए कि कोई उन्हें ऑब्जर्व कर रहा है, तो क्या वो ऐसा बिहेव करेंगे? शायद नहीं। तो एडवांटेज क्या है, हमें रियलिस्टिक व्यू मिलता है। सेकंड एडवांटेज क्या है, allow for study of complex real world behaviour, कि हमें बाहरी जो एनवायरनमेंट में जो रियलिटी में जो बिहेव कर रहे हैं वही हमें है जो देखने को मिलेगा, कोई मैनिपुलेशन देखने को नहीं मिलेगी। ठीक है, लिमिटेशन क्या है, अब कुछ बेनिफिट्स हैं तो कुछ लिमिटेशन भी होंगी, है ना। तो लिमिटेशन क्या है, वहाँ पर हम वेरिएबल्स को कंट्रोल नहीं कर सकते, सबसे बड़ा लिमिटेशन यही है इसका। ठीक है, हम कंट्रोल कर ही नहीं सकते वेरिएबल्स को cause and cause and effect relationship में। सेकंड लिमिटेशन ये है, observer bias can occur when researcher interpret behaviour subjectively. वहाँ पर ऑब्जर्वर बायसनेस देखने को मिल सकती है। मान लीजिए बस में आप उस व्यक्ति को ऑब्जर्व कर रहे हैं जिसको आप जानते हैं, तो इट मे बी पॉसिबल कि आप उसकी तरफ बायसनेस शो करें, ठीक है। तो ऑब्जर्वर बायसनेस वहाँ पर पॉसिबल है जब कोई रिसर्चर क्या कर रहा है, इंटरप्रेट कर रहा है बिहेवियर को सब्जेक्टिवली, अंडरस्टैंड। नेक्स्ट आता है हमारे पास participant observation, second method of observation. Participant observation में क्या होगा, जो रिसर्चर होगा ना वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करेगा उस रिसर्च में, मतलब जिस सोशल सेटिंग में इंडिविजुअल को ऑब्जर्व किया जा रहा है उसी सोशल सेटिंग में वो भी भाग लेगा, वो भी पार्टिसिपेट करेगा, जिसे हम कहेंगे पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन। कि रिसर्चर जाएगा, उस बस की क्यू में खड़ा होगा, इन्वॉल्व होगा उसी बस की भीड़ में, वो जो एक होगा उस भीड़ में से एक रिसर्चर भी होगा, और वहाँ पर जाकर वो क्या कर रहा है, उनको ऑब्जर्व कर रहा है, सोशल एक्टिव होगा वहाँ पर, वहाँ उनसे बात भी करेगा, इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग लेगा, ठीक, ठीक है, क्या उनका बिहेवियर पैटर्न क्या है, वो कैसा फील कर रहे हैं, ये सभी है जो पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन में देखने को मिलता है। जैसे कि एक अच्छा सबसे बेस्ट एग्जांपल है एंथ्रोपोलॉजिस्ट। एंथ्रोपोलॉजिस्ट क्या करते हैं, किसी भी एक कल्चर में जाकर उनके custom, rituals, behaviour, thinking, daily routines, इन सभी को ऑब्जर्व करते हैं और स्टडी करते हैं। एंथ्रोपोलॉजिस्ट एक कम्युनिटी के बारे में कंप्लीट नॉलेज। अगर आपने जूनियर एन टी आर की मूवी देखी है, अ, अभी मूवी का नाम तो मुझे याद नहीं है, लेकिन उसमें क्या करता है, जो एक्ट्रेस होती है वो एंथ्रोपोलॉजिस्ट होती है, वो उनके गांव में जाती है और उनके गांव के रिचुअल्स, कस्टम्स, रीति रिवाज, व्यवहार, कौन सी लड़ाइयाँ पीछे चल रही हैं, मंदिर में कौन सी पूजा होती है, किन किन भगवानों की पूजा होती है, उनकी विचारधारा क्या है, बिहेवियर क्या है, आपस में कैसे रहते हैं, इन सभी को वो स्टडी करती है। तो वो एंथ्रोपोलॉजिस्ट का काम करती है, जो पार्टिसिपेटिव ऑब्जर्वेशन के अंडर आता है कि हम पार्टिसिपेट यहाँ पर खुद क्या है, एक, अ, एक्टिव पार्टिसिपेट कर रहा है रिसर्च में। एडवांटेज की बात करें तो यहाँ पर, अ, इनसाइडर पर्सपेक्टिव हमें मिल जाता है, लोगों का जो रियल, वही बात है, रियल का मतलब क्या है, जो वास्तविक बिल्कुल ट्रूथ। हम क्या करते हैं एंथ्रोपोलॉजी में सबसे पहले रैपर्ट बिल्ड करते हैं। रैपो बिल्ड करने के बाद क्या करेंगे, हमें जो इनर पर्सपेक्टिव, जो उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू हम उनको समझ पाएंगे, ठीक है। रिसर्चर क्या करेंगे, ट्रस्ट, जो रैपर कहा मैंने अभी, रैपर्ट बिल्ड करेंगे पार्टिसिपेंट्स के साथ, और मोर ऑनेस्ट और ओपन बिहेवियर को नोट करेंगे, जो कि हमारे रिसर्च के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। लिमिटेशन की बात करते हैं तो लिमिटेशन की बात है तो यहाँ पर एथिकल कंसर्न्स देखने को मिलेंगे। कई बार क्या होता है, हमें, अ, उन्हें अपनी आइडेंटिटी के बारे में छुपाना पड़ता है कि मैं रिसर्चर नहीं हूँ या मैं कुछ यहाँ पे स्टडी नहीं करने आया हूँ। कई बार क्या होता है, कुछ इलीगल काम होते हैं गाँव में, वो भी हम उस स्टडी का पार्ट बन जाता है, और अगर उन्हें पता चल जाए कि हम कुछ इस तरह इस मोटिव से आए हैं तो इट मे बी जो डेंजरस फॉर अस, वो हमारे लिए ख़तरनाक हो सकता है। तो observer bias can still be concern, यहाँ पर भी ऑब्जर्वर बायसनेस है जो देखने को मिल सकती है। ये थे ऑब्जर्वेशन मेथड के नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन मेथड और पार्टिसिपेटिव ऑब्जर्वेशन मेथड। सेकंड आता है हमारे पास कोरिलेशन मेथड।
कोरिलेशन मेथड क्या करता है? अब देखो, कोरिलेशन मेथड ना एक ऐसा मेथड है जो कि काज एंड रिलेशनशिप नहीं बताएगा, कि cause and effect, sorry cause and effect नहीं बताएगा, ये सिर्फ ये बताएगा कि कोई रिलेशनशिप इनके बीच में है। कैसे? मान लीजिए अब यहाँ पर हम स्टडी कर रहे हैं एंगर और टेम्परेचर, ठीक है। टेम्परेचर को इंक्रीज़ करने पर, यहाँ पर हमने क्या लिखा, टेम्परेचर को इंक्रीज़ करने पर क्या होता है, एक रूम में हमने क्या किया, दस व्यक्तियों को लिया और दस पर्सन हमने ऐसे ले लिए स्टडी करने के लिए कि ये इनका टेम्परेचर पर क्या इफेक्ट, इनके बिहेवियर पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। हमने उनको एक कमरे में, एक रूम में उनको बंद कर दिया और एक रूम में बंद करने के बाद वहाँ पर क्या कर दिया जाता है, टेम्परेचर को इंक्रीज़ किया जाता है। टेम्परेचर इंक्रीज़ किया जाता है तो वहाँ पर क्या होगा, उनके एंगरनेस है जो बढ़ जाएगी। टेम्परेचर को डिक्रीज़ किया जा रहा है तो वहाँ पर क्या होगा, गुस्सा थोड़ा सा कंट्रोल हो जाएगा। ठीक है भाई चलो ठंड तो है यहाँ पर एटलीस्ट, है ना, गर्मी में तो वैसे ही जो लोग दुखी हो जाते हैं। तो ये सभी है जो हमें क्या बता रहे हैं कि टेम्परेचर बढ़ रहा है तो एंगर भी बढ़ रहा है। लेकिन ये तो मैंने पर्टिकुलर डिफाइन कर दिया, इससे पहले क्या स्टेटमेंट रहेगी, क्या टेम्परेचर का किसी के बिहेवियर या एंगरनेस पर इफेक्ट पड़ता है? तो कोरिलेशन कहेगी हाँ पड़ता है, लेकिन कैसा पड़ता है ये मुझे नहीं पता, पॉजिटिव नेगेटिव कैसा पड़ता है ये मुझे नहीं पता। तो सिंपल कोरिलेशन मेथड क्या है, एक Social Psychology जहाँ पर एग्जामिन किया जाता है रिलेशनशिप बिटवीन टू और मोर वेरिएबल्स को बिना किसी मैनिपुलेशन के। यहाँ पर हम ना तो टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं या ना हम टेम्परेचर को घटा रहे हैं, सिर्फ हमें इतना पता है कि टेम्परेचर के बढ़ने या घटने से इफेक्ट पड़ेगा ह्यूमन के बिहेवियर पर, उनके एंगर पर, ठीक है। तो they might influence each other, ये हो सकता है एक दूसरे को प्रभावित करे, पर कौन किसको प्रभावित कर रहा है ये हमें बिल्कुल नहीं बताती कोरिलेशन स्टडी, ठीक है। ये do not establish causation but can provide valuable insight into pattern and association. हमें सिर्फ ये क्या बताएगी, पैटर्न बताएगी, कॉज एंड इफेक्ट नहीं शो करेगी। तीन तरह की कोरिलेशन होती है, पॉजिटिव कोरिलेशन, नेगेटिव कोरिलेशन और ज़ीरो कोरिलेशन। ये आपको समझनी है। अब पॉजिटिव कोरिलेशन में क्या होगा, मान लीजिए एक वेरिएबल बढ़ा रहे हैं तो दूसरा वेरिएबल बढ़ रहा है, एक वेरिएबल घटा रहे हैं तो दूसरा वेरिएबल घट रहा है। सिंपल। इसका एग्जाम्पल क्या लेंगे, देखिए कोरिलेशन को यूँ समझते हैं। यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे ये एक्स एक्सिस हो जाती है हमारी और ये वाई एक्सिस, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या किया, टेम्परेचर, और यहाँ पर हमने क्या किया, एंगर।
ठीक है। अब टेम्परेचर जैसे जैसे राइज हो रहा है, जैसे जैसे हम टेम्परेचर को बढ़ा रहे हैं, तो वैसे वैसे क्या होगा, यहाँ पर एंगर भी बढ़ता चला जाएगा। टेम्परेचर बढ़ रहा है, एंगर मतलब गुस्सा भी उनके बिहेव में दिखने लगा है। ये क्या है, पॉजिटिव रिलेशन कि एक वेरिएबल जब बढ़ रहा है, एक वेरिएबल, वन वेरिएबल क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो अदर वेरिएबल भी क्या होगा, इंक्रीज ही होगा। या फिर दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं कि टेम्परेचर डिक्रीज करने पर क्या होगा, बिहेवियर में एंगरनेस कम होगी, या हम ये कह सकते हैं। ठीक है, तो वहाँ पर हम क्या कहेंगे कि वन वेरिएबल डिक्रीज तो अदर वेरिएबल भी डिक्रीज हो रहा है, तो ये पॉजिटिव डायरेक्शन की दोनों एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। सिंपल एग्जांपल पॉजिटिव डायरेक्शन। मीन्स जब एक वेरिएबल इंक्रीज हो रहा है, दूसरा वेरिएबल इंक्रीज हो रहा है, दैट मीन्स पॉजिटिव कोरिलेशन। एक वेरिएबल इंक्रीज हो रहा है, दूसरा वेरिएबल इंक्रीज हो रहा है, तो हो गया पॉजिटिव। एक वेरिएबल डिक्रीज हो रहा है, दूसरा हो रहा है डिक्रीज, तो वो होगा पॉजिटिव कोरिलेशन, दोनों पॉजिटिव कोरिलेशन। नेगेटिव कोरिलेशन क्या कहता है, मान लीजिए आपको आ, क्या कहा जाए, आपका जो सोशल सपोर्ट है, आपके पेरेंट्स का सपोर्ट है, पेरेंट्स का अगर सपोर्ट आपको पूरा है, मान लीजिए सफिशिएंट है, सपोर्ट पूरा है, तो आपके जो अंदर एनजाइटी लेवल वो क्या होगा, कम होगा, एनजाइटी लेवल कम होगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब सपोर्ट बढ़ रहा है तो एनजाइटी लेवल घट रहा है, अपोजिट चल रहे हैं दोनों वेरिएबल एक दूसरे के, तो ये क्या होगी, नेगेटिव कोरिलेशन होगी। अंडरस्टैंड। या फिर एनजाइटी लेवल बढ़ रहा है, सपोर्ट घट रहा है, ऐसा भी हम कर सकते हैं, तो ये भी क्या होगी, नेगेटिव कोरिलेशन, कि एक वेरिएबल बढ़ रहा है, दूसरा वेरिएबल उल्टा घट रहा है, तो हम इसको कहेंगे डिक्रीज हो रहा है दूसरा वेरिएबल, तो ये नेगेटिव कोरिलेशन हो जाती है। जीरो कोरिलेशन कौन सी कोरिलेशन होगी कि कोई भी फर्क नहीं पड़ता, न्यूट्रल, आपको रिजल्ट कैसे मिलेंगे ऐसे, कोई फ़र्क नहीं है, कोई चीज़ बढ़े घटे कोई इफेक्ट नहीं है, बिल्कुल न्यूट्रल चल रही है भाई, ऐसे ही चलेगी। वो होती है ज़ीरो कोरिलेशन, जहाँ पर कोई भी कोरिलेशन नहीं देखने को मिलती, no relationship between the variables. आज जब हम एक वेरिएबल को चेंज करते हैं तो दूसरा वेरिएबल में कोई चेंज नहीं आता, जिसको कहेंगे ज़ीरो कोरिलेशन। आई होप आप यहाँ पर समझ गए होंगे कोरिलेशन किसे कहते हैं। तो अब नेक्स्ट आता है हमारे पास एक्सपेरिमेंटल मेथड। अब एक्सपेरिमेंटल मेथड में क्या होता है, देखिए कोरिलेशन मेथड में क्या था, सिर्फ हमें रिलेशन पता लग रही थी कि हाँ there is relation, there is some relation between this two variables, two और मोर वेरिएबल्स हम कह सकते थे। लेकिन एक्सपेरिमेंट में हमें क्या पता चलेगा कि इस एक वेरिएबल की वजह से दूसरे वेरिएबल में क्या इफेक्ट आता है और कैसे इफेक्ट आता है। कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप यहाँ पर हम इन्वेस्टिगेट करते हैं एक्सपेरिमेंटल मेथड्स में कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को। किस तरह इफेक्ट किस तरह स्टडी करते हैं, मैनिपुलेट करेंगे एक वेरिएबल्स को। तो यहाँ पर आपको कौन-कौन से वेरिएबल्स देखने को मिलेंगे, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, या फिर डिपेंडेंट वेरिएबल, कन्फाउंडिंग वेरिएबल, एक्सट्रेनियस। इस तरह आपको सभी वेरिएबल्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब हम चलते हैं, इनको समझते हैं। This method allow researchers to draw conclusion about the causal relationship between variables के बीच में cause and effect relationship यहाँ पर स्टडी की जाती है कि हम एक वेरिएबल में जब चेंज कर रहे हैं तो दूसरे वेरिएबल पर इफेक्ट पड़ रहा है, कैसे इफेक्ट पड़ रहा है, ये हम स्टडी करेंगे। तो यहाँ पर है जो एक्सपेरिमेंटल मेथड के टाइप्स हैं, कौन-कौन से टाइप्स हैं। सबसे पहला है true experiment method. True experiment method में क्या होगा, जब हम एक वेरिएबल को मैनिपुलेट कर रहे हैं या एक से ज़्यादा वेरिएबल्स को जब हम मैनिपुलेट कर रहे हैं और जो मैनिपुलेट हो रहा है उसको हम कहेंगे हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल, वो किसी पर निर्भर नहीं है, हम उसको साथ छेड़खानी करेंगे और कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट के साथ, और ऑब्जर्व करेंगे डिपेंडेंट वेरिएबल पर क्या इफेक्ट होता है। ठीक है, यहाँ पर कन्फाउंडिंग वेरिएबल्स को मिनिमाइज कर दिया जाएगा। अभी आपके लिए समझना ज़रूरी है इंडिपेंडेंट वेरिएबल किसे कहेंगे और डिपेंडेंट वेरिएबल किसे कहेंगे। ठीक है, ये समझते हैं। मान लीजिए यहाँ पर हमने क्या एग्जाम्पल लिया था अभी हमने थोड़ी देर पहले ऊपर कि टेम्परेचर और एग्रेशन। ठीक है, यहाँ पर क्या हो रहा है, जब हम टेम्परेचर को इंक्रीज कर रहे हैं तो एग्रेशन पर हम क्या कर रहे हैं, इफेक्ट चेक कर रहे हैं, क्या इफेक्ट पड़ता है एग्रेशन पर। एग्रेशन क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो एग्रेशन भी इंक्रीज होगा, ज़्यादा गुस्सा आएगा लोगों को। ठीक है, तो टेम्परेचर बढ़ रहा है, एग्रेशन बढ़ रहा है, टेम्परेचर घट रहा है तो एग्रेशन भी घट रहा है, डिक्रीज। तो यहाँ पर हम कर क्या रहे हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल की यहाँ पर हम बताएंगे जो हमारे पास ये टेम्परेचर है ये क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, जिसको हम क्या कर रहे हैं, मैनिपुलेट कर रहे हैं, इसके अंदर चेंजेस लेके आ रहे हैं और इसका अफेक्ट कहाँ पर चेक किया जा रहा है, अग्रेशन पर चेक किया जा रहा है। इसको बोलेंगे डिपेंडेंट वेरिएबल, जिसका इफेक्ट इंडिपेंडेंट वेरिएबल का इफेक्ट डिपेंडेंट वेरिएबल पर पड़ता है। ठीक है, ये इस वेरिएबल पर डिपेंड करते हैं, ये टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। जैसे जैसे टेम्परेचर में वेरिएशंस देखने को मिलेगी, एग्रेशन लेवल में भी वेरिएशन देखने को मिलेगी। ये कहता है हमारे पास ट्रू एक्सपेरिमेंट। I hope आपको इस एग्जांपल से समझ गए होंगे। इंडिपेंडेंट वेरिएबल वो वेरिएबल्स होते हैं जिनमें मैनिपुलेशन किए जाते हैं, वो इंडिपेंडेंट होते हैं, किसी पर डिपेंड नहीं होते। लेकिन डिपेंडेंट वेरिएबल वो वेरिएबल्स होते हैं जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स पर डिपेंड करते हैं। मतलब जब इंडिपेंडेंट वेरिएबल में चेंज होगा तो आप में भी, सॉरी, डिपेंडेंट वेरिएबल में भी चेंज होगा। अंडरस्टैंड? तो ये था हमारे पास true experiment. Field experiment, second point आता है हमारे पास फील्ड एक्सपेरिमेंट। यहाँ पर क्या किया जाता है, रियल वर्ल्ड सेटिंग्स में आपको जो एक्सपेरिमेंट करना होता है, रिसर्चर्स टू मैनिपुलेट वेरिएबल्स को मैनिपुलेट करेंगे और यहाँ पर है जो पार्टिसिपेंट अनअवेयर होता है कि वहाँ पर स्टडी का वो पार्ट है या नहीं है। जैसे कि इसका बेस्ट एग्जांपल मुझे पता है कौन सा लगा जो मैंने अब यहाँ पे राइट डाउन किया है। कभी आपने नोट किया हो कि आप कहाँ पर जाते हैं, शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस में जाते हैं, ठीक है। आप मान लीजिए ज़ारा के शोरूम में गए या फिर आप रेड टेप के शोरूम में गए, ठीक है। आपने क्या देखा, सबसे पहले आप एंटर करते हैं, आप वो सामान खरीदने के लिए जाते हैं जो आपके मन में है। हम कहेंगे कि आपको जाके जो पैंट कमीज खरीदनी है, ठीक है, जीन्स या फिर टॉप, इस तरह की कुछ चीज़ें खरीदनी है। आप डायरेक्ट ये मान लीजिए शोरूम है, ये एंट्री गेट है, यहाँ पर एंटर करके ये वाला पोर्शन है जो आपके जो कपड़ों का है कि हाँ यहाँ पर आपके साइज़ के कपड़े यहाँ पर मिलेंगे। तो आप जाएंगे और यहाँ से अपने कपड़ों का पैक करवा के यहाँ यहाँ पर आएंगे कैशियर काउंटर पर, कैश काउंटर पे, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या देखा होगा, यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, सॉक्स, जो आपकी कैपरीज या फिर अंडरवियर, अंडरगारमेंट्स जितने भी हैं वो सभी आपको यहाँ पर बाहर रखे मिलेंगे। हो सकता है आपको कुछ ऐसी चीज़ें भी देखने को मिल जाए जो आपने कभी सोचा नहीं था। लेकिन बच्चे क्या करेंगे, मान लीजिए छोटे शूज़ हैं वो आपको दिख गए, आपके बच्चे आपके साथ गए हैं, पापा पापा मुझे ना शूज़ चाहिए, मम्मी मुझे शूज़ चाहिए, तो वो वहाँ पर क्या किया जाएगा, आपको वो शूज़ भी लेने होंगे। ये एग्जाम्पल अगर आपको सही नहीं लगा तो एक और लेते हैं सुपर मार्केट शोरूम का। जब आप सुपर मार्केट में जाते हैं तो आपको क्या देखने को मिलेगा, आप आटा लेंगे, तेल लेंगे, या फिर जो भी आपकी जो रसोई का हाउस होल्ड थिंग्स है वो सभी आप ले लेंगे जो आपको चाहिए। लेकिन आपने नोट किया हो तो आज जो कैशियर के पास जब आप वहाँ पर रुकते हैं थोड़ी देर के लिए, वहाँ पर आपको कौन-कौन सी चीज़ें देखने को मिलेगी, कैंडीज़, लॉलीपॉप, च्युइंगम्स, टॉफ़ीज़ और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो बच्चे खाते हैं, ठीक है। और आपको वहाँ पर रोका जाता है कि आप वहाँ पर कैश पेमेंट करें और आपके बच्चे इधर उधर देखें और उन चीज़ों को ऑब्ज़र्व करने के बाद वो आपको रेफरेंस करे कि पापा पापा मम्मी मम्मी ये सामान दिला दो ना, एक कैंडी दिला दो ना। तो इस तरह की चीज़ें फील्ड एक्सपेरिमेंट होती हैं कि कैसे ह्यूमन के बिहेवियर को मैनिपुलेट किया जाता है एनवायरमेंटल की कंडीशंस को बदल कर। ये है फील्ड एक्सपेरिमेंट। आई होप ये जो एग्जाम्पल काफ़ी अच्छा था फील्ड एक्सपेरिमेंट का, आपको फील्ड एक्सपेरिमेंट समझ में आ गया होगा। यहाँ पर पार्टिसिपेंट को पता नहीं होता कि वो क्या है, एक्सपेरिमेंट का हिस्सा है। नेक्स्ट आता है हमारे पास quasi experiment. Quasi quasi experiment क्या होता है, जहाँ पर हमारे पास हाफ कंट्रोल हो, ठीक है। हम मैनिपुलेट कैसे कर पाएंगे चीज़ों को, पहले से ही हमने जो डिसाइड किया हुआ है हम कुछ इस तरह एक्सपेरिमेंट करेंगे और ये है जो इस तरह के इसके रिस्पॉन्स देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या लेंगे, मान लीजिए टीचिंग मेथड है, मेथड से आपको जो एग्जांपल से काफ़ी अच्छी तरह समझ आ जाएगा कि हम जब टीचिंग मेथड, नया टीचिंग मेथड अप्लाई करते हैं किसी भी स्कूल्स या ऑर्गेनाइजेशन में, क्या उनके बच्चों के जो टेस्ट स्कोर है या फिर उनके एग्जामिनेशन के रिजल्ट्स पर अफेक्ट पड़ता है, तो ये देखेंगे हम। टीचिंग मेथड हमने क्या किया, दो स्कूल्स ले लिए, school A school B, same district से हमने दो स्कूल उठाए सेम क्लासेस के, और वहाँ पर एक स्कूल को क्या दिया, teaching method, special teaching method हम बोल सकते हैं यहाँ पर, स्पेशल टीचिंग मेथड, और यहाँ पर इसको क्या दिया जा रहा है, ट्रेडिशनल टीचिंग मेथड से स्टडी करवाया जा रहा है। और आखिर में क्या किया जाएगा, सबसे पहले तो प्री टेस्ट किया जाएगा, फिर अप्लाई करने के बाद पोस्ट टेस्ट किया जाएगा और फिर इनको कंपेयर किया जाएगा। तो इनको कहते हैं क्वासी एक्सपेरिमेंट, जहाँ पर हम क्या करते हैं, मैनिपुलेट इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स, बट यहाँ पर फुल एक्सपेरिमेंटल कंट्रोल हमारे पास नहीं होता। अंडरस्टैंड? इसका एग्जाम्पल ये बिल्कुल हमने यहाँ पे राइट डाउन किया है, ये आप समझ लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। आई होप आपको यहाँ पर जो एक्सपेरिमेंट्स और एक्सपेरिमेंट्स के पार्ट अच्छी तरह समझ आ गए होंगे। अब बात करते हैं threats to the validity in the experimental research. Experimental research में कौन-कौन से थ्रेट्स हैं जो आपको देखने को मिल सकते हैं। सबसे पहले सिलेक्शन बायस, जैसा कि हमने कहा था फर्स्ट एग्जाम्पल में ही जो बस क्यू वाला था, हो सकता है आप जो सेलेक्ट कर रहे हैं कि पार्टिसिपेंट मेरी रिसर्च का ये होना चाहिए, हो सकता है आप अपने फ्रेंड को कर ले, अपनी फैमिली से कर ले, तो वहाँ पर आप बायसनेस शो करेंगे ही करेंगे। When participants in the experiment and control group are not equivalent. मान लीजिए आपने, जैसे हमने यहाँ पर एग्जाम्पल लिया school A and school B लिया ना एग्जाम्पल, या फिर हम कैसे एग्जाम्पल लेते हैं, मान लीजिए आप एनजाइटी लेवल को चेक करें, देखिए यहाँ पर हमने ये एनजाइटी लेवल का लिखा हुआ है, तो आप उन दस पर्सन्स को एनजाइटी लेवल में जो एंटर कर रहे हैं, उसी पार्ट जो उस रिसर्च में एंटर कर रहे हैं, एनरोल कर रहे हैं, जिनको पहले से ही काफ़ी एनजाइटी होती है, जिनको मतलब एनजाइटी के नाम से ही एनजाइटी हो जाती है, हम पहले से ही उनको ले रहे हैं अपनी रिसर्च में, तो ऑब्वियस है वो तो ज़्यादा रिजल्ट शो करेंगे, है ना। तो वहाँ पर सिलेक्शन बायस, आप कैसे सेलेक्ट करते हैं अपने पार्टिसिपेंट्स को, वहाँ पर अगर आप बायसनेस दिखा रहे हैं तो आपकी इंटरनल वैलिडिटी को खतरा होगा। ओके, नेक्स्ट आता है डिमांड कैरेक्टरिस्टिक्स। डिमांड कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब पार्टिसिपेंट क्या करेगा, बिहेवियर में चेंज कर लेगा जब उसको ये लगेगा कि रिसर्चर की एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, क्या डिज़ायर्स हैं, मुझसे चाहता क्या है, तब वो क्या करेगा, अपने बिहेवियर में चेंज कर देगा। ये भी इंटरनल वैलिडिटी की थ्रेट्स हैं। हॉथ्रोन इफेक्ट, जैसा कि मैंने बताया, जब पार्टिसिपेंट को ये पता चल जाए कि सामने वाले के साथ कुछ गड़बड़ है यार, वो मुझे ऑब्जर्व कर रहा है, मेरे बिहेवियर को ऑब्जर्व कर रहा है, तो मुझे है ना अब सिंसियर हो जाना चाहिए। जैसे जब आप एग्ज़ाम में चीटिंग करते हैं, चीटिंग करते हैं तो जैसे ही आपको ये पता चलता है, आप बात करेंगे, अरे भाई ये वाला थर्ड क्वेश्चन बता दे, थर्ड क्वेश्चन बता दे, आपको लगता है जैसे ही आपको अच्छा, तो आप क्या हो जाएंगे, बिल्कुल सीधे बैठ जाएंगे, अपने Question Paper पर ध्यान देंगे, क्योंकि आपको पता चल गया कि आपके टीचर आपको ऑब्जर्व कर रहे हैं। ये हॉथ्रोन इफेक्ट है। ओके, एक्सपेरिमेंटर कैपेसिटी, अब यहाँ पर क्या होता है कि हम एक्सपेरिमेंटर्स की एक्सपेक्टेशंस, बिलीव्स अबाउट आउटकम्स, क्या आउटकम्स आने चाहिए, वो हमारे डाटा को अफेक्ट करती है। अंडरस्टैंड? सोशल डिजायरेबिलिटी, जब पार्टिसिपेंट्स को ये लगता है कि मुझे वो रिस्पॉन्स देने चाहिए जिससे कि मुझे, अ, जो रिसर्चर एक्सेप्ट करे, मेरी सोसाइटी एक्सेप्ट करे, ऐसा ना हो कि मैं कहीं एक्सपोज हो जाऊं, तो इसलिए वो अपने बिहेवियर में चेंज लेके आता है। सोशल डिजायरेबिलिटी बायसनेस आपको वहाँ पर देखने को मिलती है। ठीक है। लिमिटेड जनरलाइजेबिलिटी, अब ये तो ज़रूरी नहीं है कि आप, अ, जो स्कूल स्टूडेंट्स पर क्या कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंट किया आपने, एक पर्टिकुलर स्कूल के पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट के कुछ स्कूलों पर एक्सपेरिमेंट किया, तो ऐसा नहीं है कि आप सभी डिस्ट्रिक्ट्स पर या सभी स्टेट्स में जाके उस रूल को फॉलो कर देंगे, आप कॉलेजेस में भी आप उनको फॉलो कर देंगे या आप उनको जो, अ, यूनिवर्सिटीज़ में भी अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। तो लिमिटेड जनरलाइजेबिलिटी जो एक्सटर्नल वैलिडिटी के लिए थ्रेट है। तो ये था हमारे पास एक्सपेरिमेंट और उसके कुछ थ्रेट्स जहाँ पर आपको डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं एथनोग्राफी, एक और मेथड जो कि Social Psychology की स्टडी में यूज़ किया जाता है। एथनोग्राफी किसे कहते हैं? ये देखिए, जो अब हमने एक्सपेरिमेंटल रिसर्च की ना, ये तो थी qualitative research, sorry quantitative research, और जब हम एथनोग्राफी कर रहे हैं ये है क्वालिटेटिव रिसर्च। यहाँ पर हम डिस्क्रिप्शन डिस्क्राइब करते हैं चीज़ों को, उनके बिहेवियर को क्या करेंगे, डिस्क्राइब करेंगे। हम जो थियरीज लिखेंगे, नरेटिव्स लेंगे, ठीक है, उनकी जो, अ, बायोग्राफी को राइट डाउन करेंगे। तो यहाँ पर एथनोग्राफी में क्या होता है, एक रिसर्चर जाता है, एक पर्टिकुलर क्या करेगा, अ, पहले तो सेलेक्ट करता है कि मुझे किस एरियाज़ में जाकर मुझे स्टडी करनी है। मेन पॉइंट क्या एथनोग्राफी का, एथनोग्राफी मेथड यूज़ किया जाता है एक कल्चर की स्टडी करने के लिए, ग्रुप की स्टडी करने के लिए, ठीक है, उनके रिचुअल्स को स्टडी करने के लिए, कस्टम्स को स्टडी करने के लिए, इन सभी को स्टडी करने के लिए। जब हम एक किसी प्रॉपर, हम कह सकते हैं एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ ग्रुप्स का जो कम्युनिटी को स्टडी करने के लिए एथनोग्राफी का यूज़ किया जाता है। यहाँ पर हम समझते हैं कि behaviour, beliefs, norms, social interaction of individual within a specific culture, social groups में किस तरह वो आपस में बिहेव करते हैं, उनके नॉर्म्स क्या हैं, उनके विश्वास, बिलीव्स क्या हैं, उनका बिहेवियर क्या है, या फिर सोशल इंटरेक्शन कौन-कौन सी हैं, ये सभी हमें जो स्टडी करते हैं एथनोग्राफी मेथड के थ्रू। ये इन डेप्थ मेथड है जहाँ पर हम इन डेप्थ है जो इन्फॉर्मेशन है जो अंडरस्टैंड करते हैं सोशल कंटेक्स्ट के बारे में, लोगों से एक्सपीरियंस इकट्ठा करेंगे उनसे स्टडी करके। कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स और की पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन।
पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन मतलब यहाँ पर जो एथनोग्राफर, अब एथनोग्राफर कौन हो गया? अब जब हम रिसर्च में एंटर करते हैं ना, जो एथनोग्राफी मेथड को यूज़ करने की जिसने सोची है वो एथनोग्राफर हो जाता है। मीन्स जो रिसर्चर है अब उसको हम एथनोग्राफर कहेंगे। तो यहाँ पर एथनोग्राफर एक्टिवली पार्टिसिपेट करेगा सोशल ग्रुप्स में, सोशल कल्चर में, और जिस स्टडी, जिस भी एरिया को, जिस भी ग्रुप को, जिस कम्युनिटी को वो स्टडी कर रहा है वहाँ पर उसको जाना होगा, उसमें शामिल होना होगा, उन्हीं की भीड़ में एक होना होगा, ताकि वो उनको अच्छी तरह उनके पर्सपेक्टिव को, उनके परसेप्शन को समझ पाए, उनके पॉइंट ऑफ व्यू को समझ पाए। ठीक है, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन से डेली लाइफ रूटीन, उनकी इंट्रैक्शंस समझता है उनमें शामिल होकर। ठीक है, पार्टिसिपेशन ऑब्जर्वेशन। सेकंड आता है हमारे पास क्वालिटेटिव डाटा, हमें यहाँ से जो गैदर करते हैं, जैसे कि डिटेल्ड डिस्क्रिप्शंस हो गए, नैरेटिव्स हो गए, पार्टिसिपेंट पर्सपेक्टिव्स क्या हैं उनके पर्सपेक्टिव, सारा क्वालिटेटिव डाटा किन किन मेथड से यूज़ करेंगे, interview method, open ended surveys और फील्ड नोट्स की मदद से हम ये सभी है जो डाटा इकट्ठा करेंगे। नेक्स्ट आता है हमारे पास कल्चरल सेंसिटिविटी। अब ऐसा नहीं है कि आप किसी दूसरे कल्चर में जा रहे हैं उसको स्टडी करने के लिए और अपनी बात है कि अरे तुम्हारे कल्चर में ऐसे, हमारे कल्चर में तो इससे भी बड़ा प्रोग्राम होता है, हम तो वहाँ पर बिल्कुल है ना डेडिकेशन से काम करते हैं, तुम तो कोई काम करते ही नहीं। बायसनेस नहीं दिखानी है, ये काम नहीं करने। कभी आप ये सोचो कि मैं बोल रहा हूँ तो आपको ये करना है, ऐसा नहीं करना। कल्चरल सेंसिटिविटी का मतलब है संवेदनशील हो जाना किसी भी कल्चर के प्रति, नॉन जजमेंटल रहना। वहाँ पर सिर्फ ऑब्जर्व करना है, हमें अंडरस्टैंड करना है, उनकी ऑब्जर्वेशन, उनके पर्सपेक्टिव लेना है हमें उनको, ठीक है। लेकिन हमें कोई भी अपने कल्चर के बारे में अपना जो ओपिनियन नहीं देना कि नहीं नहीं ऐसा तुमने गलत किया, ऐसे कल्चर में तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। होलिस्टिक अप्रोच क्या है? होलिस्टिक अप्रोच है ये जो एथनोग्राफी है, यहाँ पर हम कल्चर को, लैंग्वेज हैं, रिचुअल्स हैं, कस्टम्स है उस कल्चर की, सोशल रिलेशनशिप्स हैं, जो उनकी जो कलाएँ हैं, कला जो कलाकृति होती हैं, मंदिर, मस्जिद, जो भी पूजाएं होती हैं, ठीक है, जो तीज त्यौहार जो होते हैं, उन सभी की हमें जो एक साथ स्टडी करते हैं। होलिस्टिक अप्रोच, ऐसा नहीं कि हम किसी एक पहलू को पकड़ के बैठ गए और सारी रिसर्च उसी पे हम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये था हमारे पास इसके जो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स। थिक डिस्क्रिप्शन मीन्स कि यहाँ पर क्या होता है, थिक डिस्क्रिप्शन हमें मिलता है, rich details, account of the social events, behaviour के बारे में हमारे को एक बड़े पैमाने पर है जो इन्फॉर्मेशन मिलती है, डिटेल्ड, डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, जिससे हमें जो पढ़ने वाले को, रीडर को है जो क्या है, एक अंडरस्टैंडिंग है जो उस इवेंट, उस बिहेवियर, उस है जो कल्चर के बारे में है जो हम आसानी से समझ लेते हैं। उसके बाद आता है हमारे पास, ये थे कुछ की पॉइंट्स, कैरेक्टरिस्टिक्स एथनोग्राफी के। ओके, अब हम बात करते हैं स्टेप्स कंडक्ट, जो कि एथनोग्राफी को कंडक्ट करते हुए जो जो से स्टेप्स है जो उठाए जाते हैं, जो कौन कौन से स्टेप्स इंपॉर्टेंट है।
जैसा कि मैंने बताया, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, रिसर्च साइट को सिलेक्ट करना होगा कि आप कौन से ग्रुप, कौन सी सेटिंग, कौन सी कम्युनिटी, कौन से कल्चर को स्टडी करना चाहते हैं। उसको सबसे पहले आप लिस्ट बनाएंगे, लिस्ट में आप डिफाइन करेंगे कि मैं तो ये वाले कल्चर को है जो स्टडी करना चाहता हूँ। जब आपने एक बार सेलेक्ट कर लिया कि मुझे इस कल्चर को, इस कम्युनिटी को स्टडी करना है, तब आपको क्या करना होगा, वहाँ पर जाकर उस कल्चर में, उस कम्युनिटी में, उस ग्रुप में एंटर होना होगा और रैपर बिल्ड करना होगा ताकि आप वहाँ से ऑनेस्ट रिव्यू निकाल सकें। अंडरस्टैंड? जैसे ही आप रैपर बिल्ड करेंगे, उनसे बातचीत करेंगे, टाइम के साथ साथ है जो वो आपको इन्फॉर्मेशन देना शुरू कर देंगे। फिर आप डाटा कलेक्ट कर रहे हैं, जो जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है आप इंटरव्यू के माध्यम से, जो ओपन एंडेड क्वेश्चन या फील्ड नोट्स के थ्रू है जो आप क्या करेंगे, डाटा कलेक्ट करेंगे। और फिर डाटा कलेक्ट करने के बाद आप क्या करेंगे, डाटा को एनालाइज करेंगे। एनालाइज करने के बाद सिंपली क्या होगा, इंटरप्रेट और अंडरस्टैंड करने की कोशिश, और फिर हमारी एथनोग्राफिक रिपोर्ट। बिल्कुल सिंपल स्टेप्स हैं, बस आप इनको एक बार रीड करेंगे, एक बार में ही आपको ये समझ में आ जाएंगे, सिंपल, ठीक है। एथनोग्राफी कोई काफ़ी मुश्किल नहीं है पढ़ने में, ठीक है, करने में हो सकता है, आपने अगर करनी है तो आप सोच सकते हैं इसके बारे में। अब कुछ मेथड्स है जो एथनोग्राफी में आते हैं, जैसे कि macro ethnography, micro ethnography, etic perspective और एमिक पर्सपेक्टिव्स। इनको डिफाइन कर लेते हैं, इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि एथनोग्राफी तो आप कर रहे हैं, लेकिन किस, कौन सा मेथड एथनोग्राफी का यूज़ करेंगे। अब यहाँ एथनोग्राफी में भी मेथड आ गए, कन्फ्यूज़न ही कन्फ्यूज़न है ना। तो मैक्रो एथनोग्राफी कौन सी एथनोग्राफी होती है जो कि बड़े पैमाने पर स्टडी करे। मैक्रो मीन्स समझ गए होंगे, माइक्रो मीन्स छोटा, मैक्रो मीन्स थोड़ा बड़ा। More extensive aspect of a culture, society, social groups, ठीक है। It examine large scale patterns को स्टडी करना, इंस्टीट्यूशंस को स्टडी करना, ठीक है, और आर्किंग कल्चरल फिनोमिनाज को स्टडी करना। एक एग्जांपल से समझते हैं, शायद आपको यहाँ से ऐसे समझ ना आए, लेकिन एग्जांपल से बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ मैं कि आपको समझ आ जाएगा। जैसे कि एक मैक्रो एथनोग्राफर है, वो क्या कर रहा है, फेस्टिवल स्टडी कर रहा है, कैसे वो इवॉल्व हुआ इतने डिकेड्स, ओवर द डिकेड्स वो कैसे वो इवॉल्व हुआ, उसके अंदर कैसे कैसे चेंजेस आ रहे हैं और सोसाइटी किस प्रकार चेंज हो रही है, फिर भी उसके अंदर कैसे चेंज आ रहे हैं, कितने चेंजेस आए हैं अभी तक, स्ट्रक्चर, इकोनॉमिक कंडीशन के चेंज होने पर उसमें क्या इफेक्ट पड़ता है, एंटायर रीजन बदल चुका है। और अब उस फेस्टिवल में जैसे कि होली या दीपावली की बात करें तो ये हिंदू कल्चर में क्या होता है, वैसे इनको सभी मनाते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि ये जो इनको मनाया जाता है। हम कंप्लीट इंडिया में बात करें तो इंडियन लेवल पर, इंडिया के जो होलिस्टिक लेवल पर अगर हम बात करें तो होली दिवाली कब से मनाए जा रहे हैं, ये प्रथाएं थी, ये जो कहानियां हैं, इस वजह से इनको मनाया जाता है, इन चीज़ों से पूजा की जाती है, या होली पटाखे दिवाली दिए जलाए जाते हैं, मिठाई बांटी जाती है, नए कपड़े पहने जाते हैं। तो किस तरह जो सोसाइटी में चेंज होने की वजह से, इकोनॉमिक कंडीशन में चेंज होने की वजह से कौन-कौन से चेंज उस फेस्टिवल पे आपको देखने को मिल रहे हैं, ये सभी है जो आप स्टडी कर सकते हैं। हो सकता है कि उस फेस्टिवल में कौन-कौन एंटर करता है, गवर्नमेंट कितना सपोर्ट करती है, tourism has influence the festival skills को, ये सभी है जो हम है जो क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी में रहकर हम स्टडी करते हैं एक बड़े पैमाने पर। अंडरस्टैंड। नेक्स्ट आता है हमारे पास माइक्रो एथनोग्राफी। माइक्रो एथनोग्राफी में हम क्या करते हैं, specific localised aspect of a culture, बिल्कुल स्पेसिफिक, हमने, हमें पता है कि हम क्या स्टडी करने वाले हैं। सोसाइटी, अब वह पता तो हमें वहाँ पर भी, अगर भी आप इस बात को सीरियस लें, यहाँ पर कहने का मतलब एक स्पेसिफिक बिल्कुल छोटे पैमाने पर हम यहाँ पर स्टडी करने वाले हैं। एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए आप जो फेस्टिवल की स्टडी कर रहे हैं, वैसे ही पर्टिकुलर फैमिली में रहने के बाद कि एक फैमिली या एक ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल है, एक त्यौहार के दौरान किस तरह बिहेव करते हैं, ठीक है, उनके जो बिहेवियर में कौन-कौन से चेंजेस आते हैं, सोशल इंटरेक्शंस कैसी होती है, इमोशनली कैसा बिहेव करते हैं, तो इन सब की स्टडी कर रहे हैं। पहले एग्जाम्पल में हमें क्या कर रहे थे, नेशनल लेवल पर हम उसको स्टडी कर रहे थे, कहाँ से त्यौहार मनाने की शुरुआत हुई और अब तक है जो कितने चेंजेस उस फेस्टिवल में आए हैं, कौन-कौन उसको सपोर्ट कर रहा है, कितने लोग शामिल होते हैं, सभी बड़े पैमाने पर। लेकिन हम यहाँ क्या कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर फैमिली ली या कुछ इंडिविजुअल्स का ग्रुप हमने उठाया, वो उस फेस्टिवल में कैसे इन्वॉल्व होते हैं, उनकी फीलिंग्स क्या है, इमोशंस क्या है, उनकी स्टडी करना माइक्रो एथनोग्राफर का काम होगा, ठीक है। पर्टिकुलर फैमिली या कम्युनिटी को है जो हम यहाँ पर स्टडी करेंगे। नेक्स्ट आता है एमिक पर्सपेक्टिव। एमिक पर्सपेक्टिव किसे कहेंगे? अब यहाँ पर क्या किया जा रहा है, यहाँ पर जो मेन टर्म है वो समझने के इनसाइडर पॉइंट ऑफ व्यू, कि जिस भी कम्युनिटी को आपने स्टडी किया उस कम्युनिटी के लोग उस फेस्टिवल के बारे में क्या सोचते हैं, उनकी थिंकिंग क्या है, उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, वो होता है एमिक पर्सपेक्टिव। और अगर उस कम्युनिटी से बाहर के जब लोगों से हम कंपेयर करते हैं, मान लीजिए जैसे कि हम, अ, किसी एक ए नाम के फेस्टिवल को जो हाँ यहाँ पर मनाया जाता है, किसी दूसरी कम्युनिटी में सिमिलर तरह का, अ, जो, अ, त्यौहार मनाया जाता है, तो उन दोनों को हम कंपेयर कर रहे हैं। मीन्स हम ये कह सकते हैं जिस ग्रुप को हमने स्टडी किया उससे बाहर के लोग उस ग्रुप को कैसे देखते हैं, उस पर्सपेक्टिव को कहेंगे etic perspective. Understand? Examining the culture, internal meanings, values, categories are perceived and understood by its member. जिस स्टडी, जिस ग्रुप की हमने स्टडी की उसी के मेंबर उस फेस्टिवल के बारे में क्या थिंकिंग रखते हैं, क्या पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं, वो एमिक पर्सपेक्टिव। और एटिक पर्सपेक्टिव में क्या होता है, analysing a culture, social group from external objective without, sorry without नहीं, view point, it focus comparing and interpreting the cultures using universal और स्टैंडर्डाइज कैटेगरी एंड कॉन्सेप्ट। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, जिस कल्चर को हमने स्टडी किया है वहाँ पर दूसरे सिमिलर उसी तरह के कल्चर को दोनों को कंपेयर करने की कोशिश करें, या हम कह सकते हैं हम जिस ग्रुप को स्टडी करें उससे बाहर के लोग उस पर्सपेक्टिव, उनका पर्सपेक्टिव क्या है उस कल्चर को लेकर, कैसे उस कल्चर को परसीव करते हैं वो। तो ये था एटिक पर्सपेक्टिव। चार यहाँ पर हमने मेथड किए, macro ethnography, micro ethnography, etic perspective और एमिक पर्सपेक्टिव। एथनोग्राफी कंप्लीट हो चुकी है। ये सेम क्वेश्चन आपको MPC-05 में भी देखने को मिलेगा, वहाँ पर भी हम करेंगे डिफरेंट एग्जाम्पल्स के साथ। और एक्सपेरिमेंट्स मेथड किए हमने यहाँ पर, तीनों मेथड एक्सपेरिमेंट के, और यहाँ पर ऑब्जर्वेशन मेथड किया। तो यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं हमारे पास Social Psychology में जो भी रिसर्च मेथड है। ठीक है, कंटेंट आपको ज़रा भी अच्छा लगे या ज़रा भी बुरा लगे तो आप हमें कमेंट करना ना भूलिए। मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि कमेंट ज़रूर कीजिए, ये हमारे इम्प्रूवमेंट और आपके इम्प्रूवमेंट दोनों के लिए ज़रूरी है। इस वीडियो में इतना ही। notes की अगर मैं बात करूँ तो आपको नाइन रुपीज़ पर पीडीएफ पे करने होंगे। आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे WhatsApp number से और ईमेल आईडी से, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और आप हमसे जुड़ सकते हैं Telegram Channel पर फर्दर अपडेट्स के लिए, या फिर आप यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं फर्दर अपडेट्स के लिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you for watching this video, have a nice day.